मंच पर खड़ी गायिका priyanka singh दो मिनट बोलने का समय मांगती रह जाती है, लेकिन उनसे माइक छीन लिया जाता है, उनको गाने से रोक दिया जाता है और इसके बाद priyanka singh भरे मंच पर ही रोने लगती है। प्रियंका फफक फफक कर रोते हुए कहती है कि मैं गाने के लिए मरी नहीं जा रही हूँ, मेरे पास गाने के लिए बहुत सारा मंच है, लेकिन यहाँ पर गोपालगंज जिला प्रशासन ने जो मेरे साथ दुर्व्यवहार किया है, इसको मैं भूल नहीं सकती हूँ। गोपालगंज की ही बेटी को गोपालगंज में ही जैसे जलील किया गया है, इसका न्याय मुझे थावे वाली माई जरूर देंगी, मैं उनके ऊपर छोड़कर जा रहा हूँ। इसके बाद priyanka singh रोते हुए मंच से उतर जाती हैं और ये घटना सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। लोग इस वीडियो को पोस्ट करके कमेंट करके लिख रहे हैं कि कहा जाता है कि भोजपुरी कलाकारों का बाहर में इज्जत नहीं होता है, लेकिन अपने घर में ही जब किसी कलाकार से ऐसे पेश आया जाएगा तो बाहर वाले उसकी इज्जत कैसे करेंगे। कोई कह रहा है कि काहे का प्रोग्राम, काहे का महोत्सव, जब किसी कलाकार को बुलाया जाए और उसकी इज्जत ही ना की जाए, खासकर एक महिला कलाकार को जो उसी जगह से आती है और उसकी बेइज्जती कर दी जाती है, ये सरासर गलत है। ये सारा मामला गोपालगंज का है। गोपालगंज में थावे महोत्सव चल रहा है और इसी महोत्सव के पहले दिन priyanka singh अपनी प्रस्तुति देने पहुंची थी, वहीं पर यह सारी घटना हुई। इसके बाद से सोशल मीडिया और वो जिला प्रशासन की जो फजीहत हो रही है, लोगों के अलावा भोजपुरी कलाकार भी priyanka singh के समर्थन में उतर आए हैं। रितेश पांडे, अक्षरा सिंह, राकेश मिश्रा, कल्लू, खेसारी के टीम के लोग, हर बड़ा कलाकार, कलाकार priyanka singh का सपोर्ट कर रहा है। अब यह पूरा मामला क्या है, इस मामले को लेकर priyanka singh और जिला प्रशासन की तरफ से क्या-क्या पक्ष सामने आया है, विस्तार से इसके बारे में हम वीडियो में आगे बात करेंगे। पर उससे पहले नमस्कार, Jhamajham Bhojpuri देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। गोपालगंज जिले में थावे महोत्सव चल रहा था, जिसका आयोजन गोपालगंज जिला प्रशासन करवा रही थी और इसी महोत्सव के पहले दिन गोपालगंज जिले की बेटी गायिका priyanka singh का वहां पे कार्यक्रम था और मंच पर जब प्रियंका अपना कार्यक्रम प्रस्तुत कर रही थी, तभी गाने के दौरान ही कार्यक्रम की एंकर, जिनका नाम रूपम त्रिविक्रम है, उन्होंने प्रियंका को गाने से रोक दिया। priyanka singh जब तक कुछ समझ पाती, जब तक वो एंकर मंच पर जिलाधिकारी को बुलाने लगी, priyanka singh कुछ समझ नहीं पाई। वो दो मिनट बोलना चाह रही थी, वो एंकर से बार बार कहती रही कि मुझे दो मिनट बोलना है, मुझे माइक दीजिए, लेकिन एंकर ने साफ कह दिया कि बहुत हो गया मैडम, आप रुक जाइए। फिर प्रियंका ने माइक से कुछ कहना चाहा, तभी एंकर बीच में बोलते हुए प्रियंका को सम्मानित करने के लिए डीएम को मंच से बुलाने लगी। इस दौरान एक शख्स आया और गायिका के हाथ से माइक उसने छीन ली और इसके बाद priyanka singh मंच पर ही रोने लगी। रोते हुए priyanka singh कह रही थी कि ये सही नहीं है, मेरे साथ सही नहीं किया गया, ऐसे किसी कलाकार की बेइज्जती नहीं होनी चाहिए, कोई कलाकार गा रहा हो और उसे रोक दिया जाए, ये बिल्कुल गलत है। प्रियंका ने कहा कि मैं यहाँ पर गाने के लिए मर नहीं रही हूँ, मेरे पास गाने के लिए ढेर सारे मंच है, लेकिन जिला प्रशासन ने मेरे साथ बहुत गलत किया है। थावे महोत्सव में मेरा बहुत गंदा अनुभव रहा और इसका न्याय थावे वाली माई जरूर करेंगी। कार्यक्रम के बाद priyanka singh मीडिया वालों से बात करते हुए बता रही थी कि उनको इस कार्यक्रम के लिए बुलाया गया, जब वो एयरपोर्ट पर पहुंची तो उनको रिसीव करने के लिए प्रशासन की तरफ से कोई गाड़ी नहीं भेजी गई। गोपालगंज प्रियंका का घर है तो उनके घर वालों ने जो घर वाले जाकर उनको एयरपोर्ट से रिसीव करके लाए और इसके बाद जिला प्रशासन की तरफ से कहा गया था कि उनके ठहरने के लिए जिले के सर्किट हाउस में व्यवस्था किया गया है। लेकिन जब प्रियंका सर्किट हाउस में ठहरने के लिए बोली तो कहा गया कि मंत्री और विधायकों के कारण सारा कमरा फुल है, अभी कोई भी जगह खाली नहीं है। प्रियंका कहती है कि प्रोग्राम से पहले मेरे रुकने के लिए भी एक कमरे की व्यवस्था नहीं थी, जबकि किसी भी कार्यक्रम में होता यह है कि कार्यक्रम से पहले कलाकारों को रुकने के लिए उचित व्यवस्था की जाती है, जहां वो आराम कर सके, अपना ड्रेस चेंज कर सके। प्रियंका बताती है कि कार्यक्रम से पहले मुझको वहां बैठाया गया जहां टेबल पर जूठा पड़ा था, उसको साफ तक नहीं किया गया था और जब उनको स्टेज पर जाना था तो उनको कोई सिक्योरिटी नहीं दी गई। साथ ही प्रियंका को गाने के लिए आठ बजे से लेकर नौ बजे तक का समय दिया गया था, लेकिन उनके कार्यक्रम को उनको बैठाकर इंतजार करवाया गया और कार्यक्रम को ग्यारह बजे उनको गाने का मौका दिया गया। यानी कार्यक्रम की शुरुआत से ही प्रियंका को प्रशासन की तरफ से दुर्व्यवहार का सामना करना पड़ा था और वो अपना बेइज्जती झेल रही थी, ऐसा priyanka singh का कहना है। दूसरी तरफ जिला प्रशासन कह रही है कि कार्यक्रम को समाप्ति करने का समय हो गया था, प्रियंका को अपनी प्रस्तुति समाप्त करने के लिए कहा जा रहा था, लेकिन वो कर नहीं रही थी, इसलिए उन्हें बीच में रोक दिया गया। लेकिन जो भी लोग हैं, जो दर्शक है, उनका कहना है कि अगर प्रियंका अपना अंतिम गाना गा रही थी, वो दो मिनट का समय ही मांग रही थी, तो दो मिनट से कुछ बिगड़ नहीं जा रहा था। प्रियंका के लिए दो मिनट इंतजार तो किया ही जा सकता था, लेकिन किसी भी कलाकार को अपने कार्यक्रम में बुलाकर मंच से ऐसे गाने से रोकना उसकी बेइज्जती करना हुआ और लोग गोपालगंज जिला प्रशासन से बेहद नाराज है। दूसरी तरफ priyanka singh ने बिहार सरकार के पर्यटन विभाग से शिकायत कर दी है, वो न्याय की मांग कर रही हैं। अब देखना है आगे इस मामले में क्या होता है। अगर इस मामले से जुड़ा और भी कोई अपडेट आएगा तो हम उसे आप तक पहुंचाएंगे। बाकी आपको इस मामले पर क्या कहना है कमेंट बॉक्स में अपनी राय लिख सकते हैं। Jhamajham Bhojpuri देख रहे थे आप। भोजपुरी इंडस्ट्री से जुड़ी अन्य खबरों के लिए हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।